आप सभी को नमस्कार। आज Labh Pachami है और आप इस वीडियो को देखकर ये चीज़ समझ ही चुके होंगे कि आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं कि अगर आपको Labh Pachami के दिन अपने घर में या आपको सांप के, नाग देवता के दर्शन होते हैं तो उसका क्या अर्थ है, शुभ है अशुभ है। क्योंकि आज भी Labh Pachami है 2022 की, 29 अक्टूबर है आज, और आज मुझे भी अपने घर में सांप दिखा है। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं ये चीज़ आप सभी लोगों के साथ शेयर करूं कि आज के दिन अगर आप सांप देखें तो उसका क्या अर्थ होता है। तो दोस्तों, अगर आप आज के दिन अपने घर में सांप देखते हैं या आपको कहीं पर भी नाग देवता के दर्शन होते हैं तो ये बहुत ही शुभ माना जाता है। इसका मतलब है कि बहुत जल्दी आप तरक्की की सीढ़ियाँ चढ़ने वाले हैं। Labh Pachami के दिन जैसे कि आप सभी जानते हैं कि हम लक्ष्मी पूजन, गणेश पूजन करी जाती है और ये दिवाली के पांचवें दिन आती है। इस दिन आप कोई भी नया काम भी शुरू करते हैं ना तो वो भी तरक्कियों को छूता है। और आज के दिन अगर आपको Labh Pachami के दिन अगर आपको नाग देवता के दर्शन हो जाते हैं और अगर आप उन्हें कुछ दूध या कुछ खाने पीने के लिए देते हैं, कुछ चढ़ाते हैं, तो वो भी बहुत बहुत शुभ माना जाता है। तो इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें इस वीडियो को, ताकि आपको भी जो आज नाग देवता के दर्शन हुए हैं उसकी शुभकामनाएं आप तक भी पहुंचें। आज की वीडियो के लिए इतना ही, फिर हम आएंगे अगली वीडियो में आपके लिए और जानकारी लेकर। शुक्रिया।